हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे चैनल the car world में। और अगर आप हैं कार के एंथुजियास्ट, आपको गाड़ियों का बहुत ज़्यादा शौक है, तो ये चैनल आपके लिए है गाइस। इस चैनल को ज़रूर करें सब्सक्राइब। और आज हम जिस गाड़ी के बारे में बात करने वाले हैं वो है the all new 2020 Honda Jazz. दो से तीन दिन पहले ही ये गाड़ी लॉन्च हुई है और आज हम बात करेंगे सब कुछ ए टू जेड इस गाड़ी के इंजन, वेरिएंट्स, वेरिएंट में क्या क्या features हैं, ए टू जेड सब चीज़ों के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो पहले शुरू करते हैं। आप देखिए गाड़ी लगती कैसी है बाहर से। ये जो ये शेड है, ये इसको रेड है, थोड़ा सा रेडिश शेड में है, ये काफ़ी ज़्यादा ब्लड रेड इसे आप कह सकते हैं। और आप देखते हैं गाड़ी, आप देखिए बाहर से कैसी लगती है, बहुत ही एक अच्छा लुक है गाड़ी का और काफ़ी अंडररेटेड गाड़ी है ये। अगर आप इस सेगमेंट में बात करें तो लोग बलेनो और एल्ट्रोस की और बात ही ज़्यादा कर रहे हैं आजकल, अगर वो इस सेगमेंट में कुछ लेना भी चाहते हैं। और अब देखते हैं अपडेट के साथ ये गाड़ी कैसी बन चुकी है। अंदर से देखें तो इंटीरियर्स भी बहुत सुंदर हैं गाड़ी के, काफ़ी इसमें सिटी लुक है, जो पुरानी सिटी आती थी उससे काफ़ी ज़्यादा रिजेम्बलेंस है इंटीरियर्स की और काफ़ी ज़्यादा सुंदर और ऑल ब्लैक ट्रीटमेंट के साथ ये इंटीरियर्स आते हैं, जो कि काफ़ी स्पोर्टी लुक दे रहे हैं गाड़ी को। तो अब इसमें आप वही आपका आई वी टेक जो लेजेंडरी Honda का इंजन है वही इस गाड़ी में आपको मिलता है। 90 पी एस की पावर ये इंजन जो है प्रोड्यूस करता है। इस ये आपको इंजन जो है एक manual, 5 स्पीड manual और एक 7 स्पीड cvt के साथ अवेलेबल कराया जाता है। आगे बात करें तो गाड़ी आपको मिलेगी 5 कलर ऑप्शंस के साथ, जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। मेरा फेवरेट इसमें से एक तो डार्क ग्रेइश कलर इसका काफ़ी मुझे अच्छा लगता है और जो आप कलर अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं रेडिश में, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है और काफ़ी ज़्यादा ग्लो करता है अगर आप इसको सड़क पर चलता हुआ देखेंगे तो। आगे बात करें तो 374 लीटर, 374 लीटर्स का boot space आपको गाड़ी में मिल जाता है, जो कि ज़्यादा बड़ा तो नहीं है और काफ़ी हाइट भी बूट की जो है वो इतनी नहीं है, क्योंकि जो पीछे वाली सीट है, जो कि ये हैचबैक गाड़ी है, इस करके ये पीछे वाली सीट और जो बूट है उसके बीच में जो 374 लीटर्स है वो भी इतना ज़्यादा नहीं लगता अगर आप वास्तव में देखेंगे तो। आगे बात करें तो गाड़ी के कुछ की features की बात कर लेते हैं, कुछ हाईलाइट features जो इस कार में आपको मिल जाते हैं। पहली बात तो आपको मिल जाता है एक 7 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम, जो कि आपको मिलता है Bluetooth, FM, radio, Android Auto, Apple CarPlay, ये सारे features आपको इस सिस्टम के अंदर मिल जाते हैं। आगे अगर आप देखें तो ये है गाड़ी का इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर, बहुत ही सुंदर इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर है। ये डब्ल्यू आर वी की तरह है, जैसे डब्ल्यू आर वी में आता है बिल्कुल वैसा ही इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर अब आपको jazz में भी मिलेगा। साथ ही साथ इसके अंदर आपको एम्बिएंट लाइट्स जो आप ग्रीन देख सकते हैं वो भी आपको अब मिलेंगी। आगे बात करें तो आपको फुल ऑटोमेटिक एसी मिलता है, जैसे ये सेम एसी Honda सिटी में भी आता था और डब्ल्यू आर वी में भी ऐसा ही सेम एसी पैनल आता है और ये ही अब आपको jazz में भी मिलेगा। और आगे बात करें तो आपको इंजन की keyless entry, push button start जैसे features भी अब इसको अब आपको इस गाड़ी में मिलने शुरू हो जाते हैं, जो कि काफ़ी हद तक इस गाड़ी को एडवांस बना देते हैं। आगे बात करें तो आपको अब vanity mirror on driver side जैसे features भी इस गाड़ी में देखने को मिलेंगे। फुल एलईडी Headlights, full LED tail light, साथ ही साथ फॉग लैम्प्स भी आपको एलईडी मिलेंगी। आगे सेफ्टी की बात करें तो आपको मिलेंगे दो एयरबैग्स, एबीएस, ईबीडी, साथ ही साथ आपको मिलेगा engine immobiliser, reverse parking sensors, reverse parking camera जैसे सेफ्टी features भी आपको इस गाड़ी में बेसिक features जो हैं ये वो सेफ्टी के features मैं आपको बता रहा हूँ, ये आपको थ्रू आउट दी रेंज मिलेंगे। आगे अब हम डिटेल में वेरिएंट्स की बात करें तो सबसे बेस वेरिएंट जो आता है इसका है v variant. अब बात कर लेते हैं विस्तार से कि आपको v variant के अंदर क्या कुछ मिल जाता है। तो पहले बात करें तो आपको v variant में मिल जाएंगे halogen headlamps with LED DRLs, LED tail lamps, rear washer wiper, gloss black grille मिल जाएगी जिसके अंदर बम्पर में थोड़े बहुत एसेंट्स आपको मिलेंगे। साथ ही साथ आपको एक क्रोम की गार्निश मिलेगी रियर में। आर फिफ्टीन के वही पुराने वाले alloy wheels, chrome door handles, blacked out B pillar जो काफ़ी अच्छी लुक दे रहा है गाड़ी को, M I D with L C D display and eco assist lighting, eco mode भी आपको इस गाड़ी के साथ मिल जाता है। इसका वही मतलब है वन टच लेन चेंज वाले इंडिकेटर्स आपको इसमें मिलेंगे, सिल्वर गियर नॉब फिनिश मिलेगी, सिल्वर इनर डोर्स मिलेंगे और साथ ही साथ आपको इस वाले वेरिएंट में एक पाँच इंच का कलर ऑडियो सिस्टम मिलेगा जो कि ऑक्स इन, ब्लूटूथ, रेडियो और चार स्पीकर के साथ आता है और साथ ही साथ आपको एक यूएसबी पोर्ट भी इस वेरिएंट में मिल जाता है। इसी, इसी वेरिएंट की आगे भी बात करें तो इसमें आपको मिल जाएंगे स्टीयरिंग माउंटेड ऑडियो और फ़ोन के कंट्रोल्स, बारह वोल्ट का एक चार्जिंग सॉकेट आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ आपको मिलेगी बेज सीट अपहोल्स्ट्री और डोर लाइनिंग के साथ जो होगी। साथ ही साथ आपको मिलेगा driver side height adjustment, front seat adjustable headrest मिलेंगे, cruise control, front seat armrest, dust and pollen filter भी आपको इस कार में मिल जाता है। और अगर आप इसका ऑटोमेटिक वेरिएंट लेते हैं तो आपको पैडल शिफ्टर्स वाला फीचर भी इस वाले बेस वेरिएंट में ही मिल जाता है। आगे बात करें तो टिल्ट एडजस्टिंग स्टीयरिंग है आपका, टेलीस्कोप, टेलीस्कोपिक नहीं है, सिर्फ टिल्ट ही है, पावर स्टीयरिंग भी है ये, और power adjustable outside rear view mirrors भी हैं, power door locks, switch driver side वाले हैं और साथ ही साथ आपको पावर विंडोज़ और एक डेड पैडल का ऑप्शन भी बेस वेरिएंट से ही मिल जाता है। आगे ही बेस वेरिएंट की बात करें तो आपको वैनिटी मिरर्स मिलेंगे फॉर बोथ द पैसेंजर्स। आगे मतलब पैसेंजर और ड्राइवर साइड में दोनों में आपको वैनिटी मिरर मिलेगा। ड्यूअल एयरबैग्स मिलेंगे with ABS, multi view rear camera, rear parking sensor, speed sensing door locks, driver side one touch window with up down function और रियर विंडशील्ड डीफॉगर जैसे सारे features आपको बेस वेरिएंट में ही मिल जाते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी ये मेरे को वेरिएंट लग रहा है, बेस वेरिएंट ही, क्योंकि इसमें ऑलमोस्ट सब कुछ ही है। आगे vx variant की बात करें तो क्या कुछ एड ऑन हो रहा है vx variant में। पहले तो सारे features V के ऑब्वियसली रहेंगे ही रहेंगे। आगे मिलेंगे आपको rear LED wing lights, turn indicator on outer mirrors, leather wrapped steering wheel and gear knob मिलेगा आपको। सिल्वर इनर एक डोर हैंडल में मिलेगा, साथ ही साथ आपको सिल्वर फिनिश मिलेगी डोर ऑर्नामेंट में। सॉफ्ट टच डैशबोर्ड मिलेगा, सात इंच का टच स्क्रीन सिस्टम जो मैंने आपको शुरू में दिखाया था एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कार प्ले के साथ, वो आपको vx variant में मिलना शुरू हो जाएगा। साथ ही साथ इसमें आपको मिलेंगे दो USB port, steering mounted voice controls आप इस वेरिएंट से ऐड हो जाएंगे, push button start, smart key with keyless remote और पावर फोल्डेबल आउटसाइड मिरर्स, ये सब आपको vx variant में features मिलते हैं। अब बात करते हैं जो top of the line ZX variant में, उसमें आपको क्या कुछ मिल जाता है।
ये पहले तो सारे फीचर्स we और Vx वाले ऑब्वियसली रहेंगे ही रहेंगे। और आगे बात करते हैं कि आपको Zx वेरिएंट में क्या कुछ मिल जाता है। तो Zx वेरिएंट में आपको मिलेगा एक powered sunroof with auto reverse. Auto reverse का मतलब है कि बाई चांस किसी का हाथ आ जाए तो सनरूफ पीछे अपने आप ही चला जाएगा। जैसे एंटी पिंच होता है शीशों में, एंटी रिवर्स होता है सनरूफ में। आगे बात करें तो आपको फुल एलईडी हेडलैम्प्स और एलईडी फ्रंट फॉग लैम्प्स वाले फीचर्स Zx वेरिएंट में मिल जाते हैं। ज़्यादा फीचर्स एड ऑन नहीं है Zx वेरिएंट में, पर जो मेन मेन तीन फीचर हैं गाड़ी के एलईडी लाइट्स और सनरूफ के आपको top of the line ZX variant में मिल जाएंगे। अब बात करते हैं प्राइस की। तो प्राइस इस गाड़ी का जो बेस वेरिएंट है v variant, उसका जो manual वाला ऑप्शन है वो आपको शुरू हो जाता है 7.5 लाख रुपीज़, यानी कि साढ़े सात लाख रुपए एक्स शोरूम नई दिल्ली का मैं आपको ये प्राइस बता रहा हूँ। ऑन रोड जाएंगे तो लगभग लगभग ये सवा आठ साढ़े आठ के आसपास आपको ऑन रोड पड़ेगा। और अगर आप ऑटोमेटिक वेरिएंट लेना चाहते हैं तो हर वेरिएंट में ऑटोमेटिक अवेलेबल है, चाहे आप बेस लें, मिड लें, टॉप वेरिएंट लें, हर एक वेरिएंट में ऑटोमेटिक ऑप्शन भी अवेलेबल है। और ऑटोमेटिक अगर आपको खरीदना है तो आपको एक लाख रुपए का प्रीमियम एक्स्ट्रा देना पड़ेगा manual काउंटर पार्ट से, क्योंकि ऑटोमेटिक जो है वो cvt है और सेवन स्टेप cvt है, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा गाइस। manual फाइव स्पीड का है और सेवन स्पीड cvt है जो ऑटोमेटिक गियर बॉक्स है। आगे बात करें तो 8.1 लाख रुपीस का आपको इसका मिड वेरिएंट मिलेगा manual के अंदर, और जो top of the line ZX manual है वो आपको पड़ेगा आठ लाख चौहत्तर हज़ार रुपये का। तो लगभग लगभग अगर देखा जाए तो सिक्सटी फोर थाउजेंड रुपीज़, चौंसठ हज़ार रुपये आपको एक्स्ट्रा देने हैं Vx वेरिएंट के ऊपर। अगर आपको सनरूफ और एलईडी लाइटिंग फ्रंट में और फॉग लैम्प में आपको अगर एलईडी लाइटिंग चाहिए तो आपको चौंसठ हज़ार रुपये manual के लिए एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे Vx वेरिएंट से। और अगर आप सबसे ऊंचे वाले वेरिएंट में जाएंगे जो कि है Zx का ऑटोमेटिक वेरिएंट, वो आपको पड़ेगा नौ लाख चौहत्तर हज़ार रुपये का, जो कि काफ़ी वैल्यू फॉर मनी इस गाड़ी को बना देता है। और अब मुझे लगता है लोग इस गाड़ी को काफ़ी ज़्यादा इस सेगमेंट में कंसीडर भी करेंगे, जो कि सबसे बढ़िया फीचर इसके अंदर जो आ रहा है वो आ रहा है सनरूफ का। और उस फीचर को देखते हुए मेरे ख्याल से ये गाड़ी बहुत ही ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी इस, इस सेगमेंट के अंदर अब बन जाती है। आपको ये गाड़ी कैसी लगी दोस्तों मुझे ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन के अंदर, और मैं आपको मिलूंगा बहुत ही जल्द एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।